इन दिस वीडियो आइम गोईंग टू शेर विद दियो आल दे लाइफटाइम वाइल वाइट बॉक्स ओफिस कलेक्शन ओफ बॉलिवोड फिल्म रागिनी एम एम एस दोस्तों मूवी रागिनी एम एम एस जो रिलीस उलती 13 में 2011 को ये एक बॉलिवोड फाउंड फूटेज हॉरर मूवी है जिसको पांच में से 2.5 स्टार की रेटिंग दी गई थी इसके डारेक्टर और राइटर है पवन क्रिपलानी प्रेडिसर है एकता कपूर और शोभा कपूर आते हैं कास्ट पर इसमें राजकुमार राओ और काइनास मोती वाला दोनों लीड रोल में की आफिसर रिकास्ट नजड़ आई थीवब की स्टोरी इंसपाइर्ड है सल 2007 में आई अमेरिकन सूपर नेचुरल हॉरर फिल्म मुवी का नाम था पैरानॉर्माल एक्टिविटी यानि कि उस फिल्म से इस फिल्म की स्टोरी इंस्पायर्ड है साथी बतारी कि फिल्म के जो स्टोरी है वो बिल्कुल रियल स्टोरी पर बनाई गई है साथ ही आपको बतारे कि जिस दिन ये फिल्म रिलीस हुई थी इसके साथ तोटल तीन और बॉलिवड फिल्म में रिलीस हुई थी यानि कि सेम डे टोटल चार फिल्म में क्लैश हुई थी और चार फिल्म में रिलीस हुई थी पहले फिल्म रागनी MMS, फिल्म नमबर 2 स्टैनली का डबबा, फिल्म नमबर 3 लव यू मिस्टर कलाकार और फिल्म नमबर 4 शागिर्थ, साथ ही बतादी कि साल 2014 में रागनी MMS का सीक्वल बनाया गया था, जिसका नाम था रागनी MMS 2, जिसमें सनी लियोनी लीड रोल में नेट कलेक्षन था, वो तरह 10 करोट, 71 लियाकी रूपीष का, इंडिया का लाइफटम जो गरॉस कलेक्षन था, जिसमें टैक्स, इंक्लियूट हो जाता है वो है 14 करोट, 68 लियाक रूपीष का, इसका बजट था, 5 करोट का, अब 5 करोट के बजट के हिसाब से, फिल्म का ज इस चैनल बॉली विउस का होस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आप सब बन जाएं मेरे दोस्त अब आप सबसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद